नगर निकाय चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है। इसी को देखते हुए हर प्रत्याशी चुनाव प्रचार में जोर शोर से जुटा हुआ है। इसी क्रम में वार्ड बावन मंटोला से सपा पार्षद प्रत्याशी पप्पू पहलवान क्षेत्र में जनसंपर्क कर लोगों से अपने लिए सहयोग मांग रहे हैं। उत्तर प्रदेश नगर निकाय चुनाव 2023 की सरगर्मी बढ़ती जा रही है। सभी प्रत्याशी अपने क्षेत्र में जनसंपर्क करने में लगे हुए हैं। इसी क्रम में समाजवादी पार्टी की तरफ से वार्ड बावन मंटोला से प्रत्याशी पप्पू पहलवान ने भी अपने कार्यकर्ताओं के साथ क्षेत्र में जनसंपर्क किया।
मेरे क्षेत्र में मैं जो है घर घर जा रहा हूँ, बहुत अच्छा सहयोग मिल रहा है, जनता मेरे साथ है और जनता हर घर से समाजवादी पार्टी को साइकिल को ही वोट मिल रहा है और इंशाअल्लाह ये वोट समाजवादी पार्टी कार्यकर्ता जितने भी मेरे छोटे बड़े भाई हैं सब मेरे साथ हैं, कांधे से कांधे लगा के चलते हैं और ये समाजवादी पार्टी के मजबूत कार्यकर्ता हैं और एक एक घर से मंटोला से कंगाल पाड़ा, वाल्मीकि समाज, मोहर समाज, हर समाज का वोट मेरे साथ है और दैनिक भर साथ मेरे साथ में चलने को तैयार है और हर समाज से वोट मिल रहा है। घर घर जाके मैं वोट मांग रहा हूँ, सबको जो है तीसरी बार इंशाअल्लाह हम पार्षद जो है बनेंगे।
सपा कार्यकर्ताओं ने पूरे जोर शोर से वार्ड बावन मंटोला से प्रत्याशी पप्पू पहलवान को विजयी बनाने की लोगों से अपील की।
क्षेत्र की जनता पूरी साथ में है, वार्ड नंबर बावन की। जिस क्षेत्र में भी जा रहे हैं, महावीर नाला, घाटी मामू भंजा, टीला अजमेरी खां, जमात खाना मंटोला, बाल्मीकि बस्ती नाला मंटोला, मोती कटरा, हिंकी मंडी, कंगालपाड़ा, मीरा हुसैनी, लाडो गली, थाना मंटोला के सामने तीनों चारों गलियाँ हैं। राजू मॉडर्न की गली, एक कैद तुम्हारे डाक खाने वाली मस्जिद वाली गली और एक एक गली और। सबने ये कहा है कि पहलवान विकास तो होते रहते हैं, लेकिन तुम जीते हुए हमारा जन जन संपर्क और वोट पूरा तुम्हारे तन मन से हम तुम्हें वोट देंगे, दिया है और तुम्हारे सिवा कोई प्रत्याशी हमें नजर नहीं आ रहा। तुमने काम भी किया है, पप्पू पहलवान को ही हम वोट देंगे। ये लोगों ने आश्वासन पूरा दिया है और हमें पूरा भरोसा है जनता पे। पप्पू पहलवान को भारी मोहब्बत से वोट दे के जिताएंगे।
क्षेत्रीय जनता का आप देख रहे हो, पूरा क्षेत्र पार्षद जी के साथ है। हंड्रेड परसेंट इनकी फाइट में कोई है ही नहीं। इनका विकास बोलता है और ये हर बार हमेशा हमारा साथ करते हैं और हम इनका सहयोग करते हैं। बिल्कुल दो बार रहे हैं, तीसरी बार इंशाल्लाह यही जीतेंगे।
पप्पू पहलवान ने कहा कि वह घर घर जाकर लोगों से उन्हें समर्थन देने की अपील कर रहे हैं और उन्हें पूरा विश्वास है कि समाजवादी पार्टी साइकिल को हर वर्ग, हर समाज का सहयोग मिल रहा है। पिछले दिनों उन्होंने यह भी कहा था कि पहले भी उन्हें जनता का समर्थन मिलता रहा है और आगे भी मिलता रहेगा। मैं भी जनता के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलता रहूंगा और जनता जानती है कि समाजवादी पार्टी हर समाज के साथ रहती है। भाजपा की सीधी टक्कर समाजवादी पार्टी से है। Sea News के लिए अंजलि की रिपोर्ट।